Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके सामने Sarojini naidu जयंती के खास मौके पर एक सरल और सुंदर भाषण प्रस्तुत करने जा रही हूँ। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। Sarojini naidu महान स्वतंत्रता सेनानी होने के साथ साथ एक प्रसिद्ध कवयित्री भी थीं। Sarojini naidu का जन्म हैदराबाद में 13 फरवरी अठारह को हुआ था। उनके पिता का नाम अघोरनाथ और माँ का नाम वरद सुंदरी देवी था। केवल 12 साल की कम उम्र में ही उन्होंने दसवीं की परीक्षा पास कर ली थी। उन्होंने अपने भाषण और कविताओं के माध्यम से देश की जनता में आज़ादी के प्रति नई चेतना जगाई। उनकी रचनाओं के लिए उनको भारत कोकिला और नाइटिंगेल ऑफ इंडिया की उपाधि दी गई। उनके जन्मदिन को देश में राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। Sarojini naidu ने कविताएं लिखना स्कूल के दौरान ही शुरू कर दिया था। उनकी कविताओं को लोग बेहद पसंद करते थे और गीत के रूप में गाते थे। Sarojini naidu ने गांधी जी के साथ आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिया और जेल भी गईं। देश को आज़ादी मिलने के बाद किसी भी राज्य की राज्यपाल चुनी जाने वाली वह पहली महिला थीं। Sarojini naidu सभी भारतीय महिलाओं के लिए एक आदर्श है। उनका नाम सदैव याद रखा जाएगा। धन्यवाद।